Doon Defence Academy, Sandeep sir.
Hello everyone, जय हिंद। कैसे हैं आप लोग बच्चों? जैसे कि आप सभी जानते हैं, dda YouTube channel, dda के जितने भी डिजिटल प्लेटफॉर्म है, सोशल प्लेटफॉर्म है, वीकली dda के फैकल्टियों के द्वारा, dda टीम के द्वारा आप तक current affairs की क्लास पहुंचाई जाती है। हमारी current affairs की क्लास वीक में एक बार आती है, जो कि पूरा वीक का डाटा लेकर आप तक पहुंचती है। तो आज उसी के रिगार्डिंग मैं JS Bisht faculty general study in Doon Defence Academy Dehradun एक सेट लेकर आपके सामने आया हूं। सेट नंबर है 25। इस वीक का जितना भी इंपॉर्टेंट कंटेंट रहेगा वो इस सेट में आपको मिल जाएगा। आप अच्छे से क्वेश्चन को पढ़िए, क्वेश्चन को रिवाइज करते रहिए, अपने नोट्स प्रिपेयर करते रहिएगा, क्योंकि करंट अफेयर एग्जाम में किसी भी टाइप का एग्जाम क्यों ना हो, एक इंपॉर्टेंट रोल आपका जो है अदा करता है। क्लियर? इससे पहले 24 सेट हमारे यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर अवेलेबल है, हमारे चैनल पर अवेलेबल है, आप वहां से बार-बार उसको रिवाइज करते रहिए। ज़्यादा देर नहीं करेंगे। आपके सामने ये रहा आज का पहला क्वेश्चन, और पहला क्वेश्चन में लिखा है, Where was the foundation stone of the India India's first digital national museum of epigraphy? ठीक है, भारत का पहला डिजिटल राष्ट्रीय पुरालेख संग्रहालय की आधारशिला कहां रखी गई है? ठीक है, तो archaeological survey of India, archaeological survey of India ASI, जिसका फॉर्मेशन, जिसको एस्टैब्लिश किया गया था 1861 में, और इसका हेडक्वार्टर है कहां? न्यू दिल्ली में। क्लियर? इसका हेडक्वार्टर कहां है? न्यू दिल्ली में है। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा जो है इसकी आधारशिला कहां रखी गई है ना, तो कहां है भाई ये? तो आंसर रहेगा बच्चों इसका हैदराबाद। हैदराबाद में म्यूजियम है सोलार जंग म्यूजियम। कौन से म्यूजियम है? Salar Jung museum. Archaeological survey of India की जो फर्स्ट डायरेक्टर जनरल थी, डायरेक्टर जनरल जो फर्स्ट डायरेक्टर जनरल थी उनका नाम है अलेक्जेंडर, ठीक है, अलेक्जेंडर कनिंघम। इतनी बात क्लियर हुई? Alexander Cunningham.
उनका नाम था अलेक्जेंडर कनिंघम। क्लियर है बात? आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने क्या कहा कि हैदराबाद के सालार जंग संग्रहालय में देश के पहले डिजिटल, है ना, राष्ट्रीय आपका जो डिजिटल नेशनल म्यूजियम ऑफ एक एपिग्राफी है, वो सालार जंग म्यूजियम इन हैदराबाद में अभी क्या किया है भाई, इसकी स्थापना की गई। क्लियर? और याद रखना कि भारतीय जो पुरातात्विक सर्वेक्षण विभाग है, इसका काम क्या है? Conservation and preservation of cultural, cultural historical जो मॉन्यूमेंट्स हैं हमारी अपनी कंट्री के, ठीक है ना, उनको कंजर्वेशन करना, उनकी देखभाल करना, उनको सुरक्षित रखना। क्लियर? तो इसका आंसर क्या होगा? आंसर होगा ए। नेक्स्ट है in which city of the first BIMSTEC, ठीक है, first BIMSTECAquaticsChampionship being organised. BIMSTECAquaticsChampionship किस शहर में आयोजित की गई? बिम्स्टेक, याद रखना, अगर हम बिम्स्टेक की बात कर रहे हैं तो बिम्स्टेक की स्थापना कब हुई थी? तो BIMSTEC establish in the year of 1997, ठीक है, 1997 में जो इसकी स्थापना हुई। और याद रखना इसका जो हेडक्वार्टर है, हेडक्वार्टर कहां रहेगा? बांग्लादेश में। इसका हेडक्वार्टर कहां है? हेडक्वार्टर रहेगा बांग्लादेश में। और इसमें जो टोटल मेंबर हैं, टोटल कितने मेंबर हैं इस ग्रुप में? 7 मेंबर हैं। वो 7 मेंबर कौन-कौन से हैं? बांग्लादेश है, भूटान है, इंडिया, नेपाल, श्रीलंका, म्यांमार और थाईलैंड है। ठीक है, तो ये एक्वाटिक चैंपियनशिप जो अभी हुई वो कहाँ हुई? तो इसका आंसर होगा न्यू दिल्ली में। कहाँ हुई? नई दिल्ली में। हमारे जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, उनके द्वारा, है ना, इस बैठक की शुरुआत हुई है। और ये जो चैंपियनशिप है, ये चैंपियनशिप बेसिकली ये जो 7 देश हैं, इन 7 देशों का एक मंच पर आना, है ना, आपसी तालमेल को समझना, एक दूसरे को समझना, कल्चरल को समझना, ठीक है ना, और साउथ ईस्ट जो हमारा क्षेत्र है, है ना, उस तरफ वर्ल्ड की लगभग इन 7 देशों में जो है 25% पॉपुलेशन इन्हीं देशों में रहती है। ठीक है, तो अपने आप को एक दूसरे के साथ खड़ा करना और मुसीबत पर काम आना, ये सब इस चैंपियनशिप का क्या रहेगा भाई, उद्देश्य या मोटो रहेगा। नेक्स्ट है मेरा गांव मेरी Dharohar programme in initiative of which ministry, है ना। मेरा गांव मेरी धरोहर कार्यक्रम किस मंत्रालय की एक पहल है? किस मंत्रालय की एक पहल है? तो मेरा गांव मेरी धरोहर जो है पहल है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर। किसका है? मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर यानी संस्कृत, संस्कृत मंत्रालय, संस्कृति मंत्रालय का जो है एक आपका जो है प्रोग्राम, एक कार्यक्रम है। इसमें क्या है कि जो भारत की स्टेट है और यूटी है, ठीक है, भारत की स्टेट और यूटी में जितने भी विलेज है, लगभग विलेज कितने, 6.5 लाख, लगभग इतने गांवों को एक प्रकार से उनकी जो है कल्चरल मैपिंग करना, ठीक है ना, ये इस प्रोग्राम का मुख्य उद्देश्य है। क्या करना? उनका जो है कल्चरल मैपिंग करना, यानी उनकी सांस्कृतिक मानचित्रण को राष्ट्रीय मिशन पर दिखाना, यही इसका उद्देश्य है। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला के समन्वय से ये चला या चलाया जा रहा है। कौन सी कला का आपका दिखा रखा है? इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र। अगर सेंटर का नाम पूछेगा तो इंदिरा गांधी क्या है? नेशनल सेंटर है, art, Indira Gandhi national centre for the art. इतनी बात क्लियर हुई। तो लगभग कितने गांव की कल्चरल मैपिंग दिखाना, लगभग साढ़े छह लाख गांव है ना, जो भारत के राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों में रहते हैं। नेक्स्ट इसके बाद है in which state assembly was the uniform civil code. आजकल बहुत चल रहा है ये न्यूज में uniform civil code, uniform civil code है ना, किस विधानसभा में जो अभी ये इंट्रोड्यूस किया गया, ठीक है। तो uniformcivilcode, ये चार ऑप्शन आपके पास है। तो मैं बता दूं uniformcivilcode अभी जो है उत्तराखंड सरकार ने जो है अपने विधानसभा में रखा है। और uniformcivilcode होता क्या है? uniformcivilcode का मतलब है कि उस राज्य में रहने वाले जितने भी धर्म के लोग हैं, है ना, उन धर्म के लोगों के लिए कुछ एक विशेष कानून होता है कि सभी को एक समान कानून से देखा जाए। उन कानूनों के अंतर्गत क्या-क्या रखा गया है कि जैसे बहुविवाह, बाल विवाह हो गया, इन पर प्रतिबंध लगा देना, तलाक जो चल रहा था आज का, तलाक के लिए समान आधार प्रक्रिया लागू करना, कानूनी मानवीकरण को बढ़ावा देना, है ना, और विवाह योग्य आयु, है ना, जो एक शादी करने की जो एक एज होती है, ठीक है, वो कंप्लीटली, अ, स्थापित करना कि भाई इतने से इतने के बीच आप शादी कर सकते हैं। तो ये सारे के सारे जो है uniformcivilcode में रखे गए प्रावधान है, प्रोविजन है। और अगर हम बात करेंगे कि uniformcivilcode आर्टिकल किसमें है, आर्टिकल 44 में है, अनुच्छेद 44 में है। और अनुच्छेद 44 जो कि डीपीएसपी का पार्ट है, किसका है? डीपीएसपी का पार्ट है। डीपीएसपी मतलब directive principle of state policy, राज्य की नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत आता है, ठीक है। और अगर हम बात करेंगे कि फर्स्ट, अ, जो राज्य था वो है गोवा। गोवा में ये पहले से ही लागू हो चुका है, ठीक है। गोवा में ये पहले से ही लागू है। जब पुर्तगालियों का अधिकार हुआ करता था गोवा में, तो ऐसा माना जाता है कि तब से ही गोवा में जो है uniformcivilcode शुरू हो गया था, यानी आजादी से ही पहले से गोवा में uniformcivilcode चल रहा है, ठीक है। लेकिन अगर हम बात करेंगे कि उत्तराखंड में, तो आजादी के बाद जिस पर कंप्लीटली uniformcivilcode लागू हुआ तो वो पहुंच गया आप कौन? उत्तराखंड। इससे पहले कौन बना हुआ है? गोवा, ठीक है। नेक्स्ट है Deenbandhu Chhotu Ram thermal power plant recently seen in the news is located in which state? हाल ही में खबरों में रहा Deenbandhu Chhotu Ram thermal power plant किस राज्य में स्थित है? दीनबंधु छोटू राम, फटाफट से बताएं, दीनबंधु छोटू राम। तो दीनबंधु छोटू राम जो है पावर प्लांट अभी हरियाणा, हरियाणा में जो है लगा है। और ये हरियाणा में जो दीनबंधु छोटू राम थे ये पंजाब, ब्रिटिश पंजाब प्रांत की, जो कि बाद में पंजाब प्रांत से हरियाणा अलग हुआ, तो ब्रिटिश पंजाब प्रांत के एक राजनेता थे। क्या थे? राजनेता भी थे और विचारक भी थे। याद रखना, एक राजनेता थे, राजनेता और विचारक थे। क्लियर? राजनेता और विचारक थे जिन्हें किसानों का मसीहा कहा जाता है। याद रखेंगे किसको? दीनबंधु छोटू राम को किसानों का मसीहा भी कहा जाता है। और जो हमारा भाखड़ा नांगल डैम है, भाखड़ा नांगल डैम के जो जनक हैं या जो पिता है, फादर ऑफ भाखड़ा डैम, वो भी कौन है? दीनबंधु छोटू राम। तो Deenbandhu Chhotu Ram thermal power plant कहाँ है भाई? हरियाणा के यमुनानगर में है। और कितने मेगावाट? 800 मेगावाट का ये थर्मल प्लांट है, याद रखेंगे। और इस थर्मल प्लांट में 57 महीनों में ये थर्मल प्लांट जो है क्या किया गया? पूरा किया गया। तो ये भी आपको याद रखना है, जैसे कि आप पिक्चर में देख पा रहे हैं। नेक्स्ट है सिपाही जला वन्यजीव अभ्यारण्य। सिपाही जला वन्यजीव अभ्यारण्य या Sipahijala world life, wildlife sanctuary recently seen in news is located which state? ये सिपाही जला वन्यजीव अभ्यारण्य जो हाल ही में समाचार में देखा गया, ये कहाँ है? अब ये सिपाही जला वन्यजीव अभ्यारण्य जो है, इसमें क्या देखे गए कि दो तो इसमें बंगाल टाइगर है ना, दो इसमें तेंदुए, बंगाल टाइगर साथ दो इसमें लेपर्ड देखे गए, है ना। और उसके साथ साथ फोर गोल्डन आपका पीगन इसमें देखे गए, चार, एक सिल्वर पीगन देखा गया, ठीक है, सिल्वर पीजन देखा गया, टू इसमें जो है दो और क्या देखे आपका कबूतर देखे गए, ठीक है। और चार पहाड़ी मैना सहित नई परिवर्धन का स्वागत इसमें किया गया और ये 1972 में स्टैब्लिश किया गया है, ठीक है, 1972 में। बट है कहां ये SepahijalaWildlifeSanctuary? ये है त्रिपुरा में। कहां है? त्रिपुरा में। क्लियर। और ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के साथ साथ अगर बात करेंगे कि भाई इंडिया की जो फर्स्ट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और नेशनल पार्क है, फर्स्ट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ना, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और नेशनल पार्क की अगर हम बात करेंगे तो कौन सा है भाई, बोलो कौन सा है? तो आपका आंसर होगा first wildlife sanctuary national park आएगा। आंसर होगा भाई क्या? कॉर्बेट नेशनल पार्क होगा। क्या होगा? कॉर्बेट नेशनल पार्क, ठीक है, कॉर्बेट नेशनल पार्क है। और ये कॉर्बेट नेशनल पार्क कहाँ है? उत्तराखंड में है। और इसको स्टैब्लिश कब किया गया था? 1936 में किया गया था। और इसका एक्चुअल नाम या पहले इसका नाम क्या था? इसका पहले नाम था हैली नेशनल पार्क। क्या था? हैली नेशनल पार्क, ठीक है। तो इसका पुराना नाम हैली नेशनल पार्क था, ये भी आपको याद रखना है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं, which one of the following is the best description of अभ्यास रिसेंटली सीन इन न्यूज, है ना। तो अभ्यास हाल ही में जो समाचार पत्रों में देखा गया अभ्यास का सबसे अच्छा वर्णन निम्नलिखित में से कौन करता है? तो सबसे अच्छा जो अभ्यास यहां लिखा है, रक्षा अनुसंधान और विकास संस्थान यानी the defence research and development organisation यानी डीआरडीओ। डीआरडीओ डीआरडीओ को कब स्टैब्लिश किया गया था आपसे पूछा जाएगा, 1958 में डीआरडीओ को स्टैब्लिश किया गया था, ठीक है। और इसके जो प्रेजेंट सेक्रेटरी है समीर वी कामत, समीर वी कामत, ठीक है, समीर वी कामत इसके प्रेजेंट क्या है? सेक्रेटरी है, याद रखेंगे डीआरडीओ के। तो यहां पर क्या लिखा, हाल ही में एक उच्च गति वाले व्यय योग्य हवाई लक्ष्य अभ्यास के चार परीक्षणों में सफलता प्राप्त की है, ठीक है। तो इसका क्या होगा? A high speed expendable aerial target, ठीक है। तो एक उच्च गति व्यय योग्य हवाई लक्ष्य है क्या? अभ्यास, ठीक है, तो याद रखेंगे।
नेक्स्ट लिखा है रोटोरुआ आपका लेक है, रोटोरुआ जो हाल ही में समाचार पत्रों में देखी गई, किस राज्य में स्थित है? Rotorua recently seen in news is located which country? Lake का नाम है रोटोरुआ। तो रोटोरुआ कहां है भाई? रोटोरुआ न्यूजीलैंड में है। कहां है? न्यूजीलैंड में है। याद रखेंगे ये रोटोरुआ क्या है और रोटोरुआ अपने किसके लिए फेमस है? हाइड्रोथर्मल एक्टिविटी के लिए फेमस है। हाइड्रोथर्मल एक्टिविटी, ठीक है, हाइड्रोथर्मल एक्टिविटी के लिए जो है ये जो है ये झील जानी जाती है, ठीक है, हाइड्रोथर्मल एक्टिविटी के। और इस झील के चारों तरफ, इस लेक के चारों तरफ है ना, जो स्टीम है, स्टीम के क्लाउड आपको दिखते रहते हैं। एक्चुअल में ये जो लेक जहां पर बनी है एक टूरिज्म के लिए भी जानी जाती है। ये लेक एक वॉल्केनो का क्रेटर है, ठीक है, क्या है? वॉल्केनो का क्रेटर है, कभी एक्टिव रहा होगा लेकिन अभी डॉर्मेंट की कंडीशन में है। तो यहां पर एक लेक बन चुकी है और नीचे ये माना जाता है कि इसका जो माउथ है, इसका जो सेंटर है, आज भी वहां पर थर्मल एक्टिविटी हो रही है, जिसके कारण इसके चारों तरफ जो है आपका स्टीम यानी भाप के बादल नजर आते हैं, ठीक है। तो न्यूजीलैंड में एक सुप्त ज्वालामुखी है। कैसा है? एक सुप्त ज्वालामुखी है, डोरमेंट की कंडीशन में है, है ना। नीचे छुपी हुई हाइड्रोथर्मल प्रणाली का पता चलता है। हाइड्रोथर्मल सिस्टम अभिसरण प्लेट सीमाओं और मध्य महासागर की चोटियों के पास आम तरल पदार्थ, जो अंदर की गर्मी है, जो अंदर का मेग्मा है, जो अंदर का आपका जो है हीट है, उसको जो है क्रेटर यानी आ, ये जो क्रेटर है या फिर बोल सकते हैं जो फॉल्ट होता है, जो क्रैक्स होते हैं, उससे ये रिलीज होती रहती है। क्लियर हुई बात? तो कैसा डॉर्मेंट वॉल्केनो है, कहाँ है? न्यूजीलैंड में। नेक्स्ट है what is the primary focus of the gamma rays astronomy, ठीक है, तो प्राइमरी फोकस बताना है गामा रेज का। हाल ही में खबरों में देखा, देखी गई गामा रे एस्ट्रोनॉमी फीवी एनर्जीस चरण थ्री है ना, परियोजना का प्राथमिक फोकस क्या था? इसका प्राथमिक फोकस क्या रखा गया है? इसका प्राथमिक फोकस है to study the cosmic rays, to study the cosmic rays यानी ब्रह्म, ब्रह्मांडीय किरणों का अध्ययन करना, ब्रह्मांडीय किरणों का अध्ययन करना इसका मेन फोकस है। भारत के ऊंटी में स्थित और Tata institute of fundamental research द्वारा संचालित GRAPES3 प्रयोग में प्रयोग ने कॉस्मिक रे प्रोटॉन स्पेक्ट्रम में एक महत्वपूर्ण खोज की है, जिससे एक सौ छियासठ टेरा इलेक्ट्रॉन वोल्ट पर एक नई सुविधा का पता लगा। ठीक है, GRAPES3 का लक्ष्य ब्रह्मांडीय किरणों की उत्पत्ति, त्वरण और प्रसार की जांच करना है। क्लियर है बात? तो आंसर क्या होगा? Study cosmic rays.
Recently which country has become the first European country, first European country, ये थोड़ा याद रखेंगे आप, accept unified payment interface UPI payment system. हाल ही में कौन सा देश यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस भुगतान प्रणाली स्वीकार करने वाला पहला यूरोपीय देश बन गया है? तो याद रखना यहां पर क्या हुआ, एनआईपीएल है ना, एनआईपीएल का मतलब होता है कि इंटरनेशनल जो पावर, इंटरनेशनल पेमेंट लिमिटेड है ना, international payment limited, international IPL बोल सकते हैं, इंटरनेशनल पेमेंट लिमिटेड ने अभी ई कॉमर्स और भुगतान को स्वीकार करते हुए फ्रांस की एक कंपनी है लायरा, फ्रांस की एक कंपनी है क्या, लायरा, ठीक है, लायरा के साथ मिलकर क्या स्वीकार किया है, यूनिफाइड पेमेंट आपका इंटरफेस। तो फ्रांस की कंपनी का नाम क्या है, लायरा, ठीक है। तो लायरा के साथ जो है इंटरनेशनल पेमेंट लिमिटेड ने, ठीक है, इंटरनेशनल पेमेंट लिमिटेड ने जो है फ्रांस की कंपनी लायरा के साथ ई कॉमर्स और भुगतान को स्वीकार करते हुए है ना यूपीआई यानी यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस को क्या किया, एक्सेप्ट किया है। तो इसका आंसर क्या होगा, फ्रांस। इसका आंसर क्या होगा, फ्रांस। फ्रांस की कंपनी कौन सी है, लायरा ने स्वीकार किया है। क्लियर, किसके साथ, आईपीएल या एनआईपीएल बोल सकते हैं आप, ठीक है। नेक्स्ट है, where will the exercise VayuShakti 2024 be held? अभ्यास वायु शक्ति 2024 कहां आयोजित किया गया? अभ्यास 2024, ठीक है, 2024 बोल सकते हैं, अभ्यास वायु शक्ति 2024। तो यहां कहां किया गया भाई, तो यहां लिखा है exercise Vayu Shakti 2024 will be held on Feb 70 2024 at the Pokhran. कहां है पोखरण? राजस्थान में, राजस्थान का पोखरण। क्लियर हुई बात, कहां? राजस्थान का पोखरण। क्लियर। और ये जैसलमेर के पास पड़ता है राजस्थान का पोखरण। और ये एक्सरसाइज जो है एयर टू, है ना, एयर टू क्या है, ग्राउंड, एयर टू क्या है, ग्राउंड, यानी वायु से सतह, वायु से क्या है भाई, सतह। और इसमें लगभग लगभग 77 जो है लड़ाकू विमानों ने पार्टिसिपेट किया। जो बड़े लड़ाकू विमान थे वो 77 थे, और जो अन्य विमान है वो लगभग 130 से अधिक थे, ठीक है। तो मेजर जो यहाँ पर जो फाइटर प्लेन थे, तो कितने फाइटर प्लेन थे, वो थे 77, 77 फाइटर प्लेन। इतनी बात क्लियर हुई। तो लड़ाकू विमान कितने थे भाई, 77, ठीक है।
नेक्स्ट है wheat blast recently seen in the news is a disease of wheat crop caused by which one of the following, है ना। तो यहां पर लिखा है हाल ही में समाचार में देखा गया व्हीट ब्लास्ट गेहूं की फसल का एक रोग है जो निम्नलिखित में से किसके कारण होता है। सबसे पहले तो ये बताएं कि जो व्हीट है, है ना, व्हीट किस टाइप की, यानी जो गेहूं है, गेहूं किस प्रकार का या कौन सी फसल के अंतर्गत आता है। रबी क्रॉप्स में आता है, खरीफ क्रॉप्स में आता है, जायद क्रॉप्स में आता है गेहूं। तो आप जानते हैं गेहूं क्या है भाई, रबी क्रॉप्स है, ठीक है। क्या है ये, रबी क्रॉप है, ठीक है, रबी की फसल है। तो इसमें जो है अभी एक रोग देखा गया है, है ना, एक रोग देखा जा गया है जो कि अनुमान लगाया जा रहा है, क्या लगाया जा रहा है कि भविष्य में गेहूं विस्फोट के प्रसार की मॉडलिंग करने वाली शोधकर्ताओं ने क्या किया कि मेघमा फोर्थ ओरिजा, ठीक है, मेघना फोर्थ ओरिजा के कारण होने वाली तेजी से काम करने वाली फंगल बीमारी है। फंगल बीमारी 2050 तक वैश्विक गेहूं उत्पादन में कितने की कमी लाएगा, 13%। यानी ये जो बीमारी है कौन सी, फंगस वाली, ये 2050 तक वीट प्रोडक्शन में 13% की क्या कर देगा भाई, कमी ला देगा। याद रखना कितने परसेंट की, 13% की। तो आंसर क्या होगा इसका, फंगस, ठीक है। INS Sandhayak recently seen in the news is what kind of vessel, यानी हाल ही में खबरों में आया कि आईएनएस संधायक किस प्रकार का जहाज है। आईएनएस संधायक, आईएनएस संधायक किस प्रकार का जहाज है, आप फटाफट से बताएं, ठीक है। और आईएनएस संधायक की अगर हम बात करेंगे तो ये किसके द्वारा कंस्ट्रक्टेड किया गया, तो INS Sandhayak as a GRSE Kolkata के द्वारा जो है निर्मित किया गया, ये भी आपको याद रखना, जीआरएसई कोलकाता के द्वारा इसको जो है निर्मित किया गया। और आईएनएस संधायक को जो है कहां, विशाखापट्टनम में जो है भारतीय Navy में शामिल किया गया, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। विशाखापट्टनम जो डॉकयार्ड है, विशाखापट्टनम, विशाखापट्टनम जिसको वैजाग भी बोलते हैं, विशाखापट्टनम डॉकयार्ड में आईएनएस संधायक को जो है भारतीय Navy में क्या किया गया, शामिल किया गया, ठीक है। नवीनतम सर्वेक्षण पोत है ये, क्या है, नवीनतम सर्वेक्षण पोत का मतलब है सर्वे वेसल शिप है ये, याद रखना। आंसर क्या होगा इसका, ए। तो कहां बनाया गया था, कंस्ट्रक्टेड कोलकाता में हुआ, शामिल कहां से हुआ, वैजाग या फिर विशाखापट्टनम डॉकयार्ड से हुआ है, ठीक है, याद रखेंगे। और इसका प्राथमिक उद्देश्य है कि बंदरगाह पहुंच और नौवहन मार्गों के लिए हाइड्रोग्राफिक सर्वेक्षण, यह भी आपको याद रखना, ठीक।
विश्व कैंसर दिवस की थीम 2024 में क्या रहेगी, ठीक है ना। वर्ल्ड कैंसर डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? 4 फरवरी को वर्ल्ड कैंसर डे सेलिब्रेट किया जाता है। और ये माना जाता है कि विश्व में लगभग लगभग 70% के आसपास जो है कैंसर से क्या होती है, मृत्यु होती है। क्लियर। और इस बार की जो थीम रखी गई थी क्लोज द केयर गैप, देखभाल अंतर को बंद करें। क्लियर। तो क्लोज द केयर गैप जो है इस बार की थीम रखी गई है। इतनी बात क्लियर हुई। 4 फरवरी को मनाया जाने वाला विश्व कैंसर दिवस कैंसर की वैश्विक चुनौती का पर प्रकाश डालता है। विश्व स्तर पर जो कैंसर से जूझ रहे हैं उन पर जो है एक प्रकार से प्रकाश डालता है, जो अपने विविध रूपों से लाखों लोगों को प्रभावित करता है। दो हज़ार की चौबीस की थीम रखी गई है, देखभाल अंतर को बंद करें। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है थानथाई पेरियार वन्यजीव, Thanthai Periyar wildlife sanctuary recently seen in the news is located in which state? Thanthai Periyar वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ है? अगर हम पढ़ते हैं भाई पेरियार एक एक प्रकार से क्या है, हमें रिवर का नाम देखने को मिलता है, तो पेरियार रिवर तो भाई केरला में है, तो यहाँ केरला आंसर नहीं होगा, याद रखना। पेरियार रिवर कहाँ है? केरला में है, बट यहाँ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात कर रहा है, तो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ है? ये तमिलनाडु में है। पेरियार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ है? तमिलनाडु में है। और याद रखना ये तमिलनाडु गवर्नमेंट का या तमिलनाडु स्टेट का एटीएथ है ना वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, एटीएथ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। 2023 का जब तमिलनाडु गवर्नमेंट ने बजट पास किया था तो वहां पर भी आ, थानथाई पेरियार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का जिक्र हुआ था, घोषणा हुई थी। लेकिन अभी रिसेंटली यहां पर जो है क्या किया गया कि तमिलनाडु गवर्नमेंट ने जो ये डिक्लेयर किया कि जो थानथाई वन्यजीव अभ्यारण्य है यहां पर जो आ, हिल्स मिलती है, ठीक है, इसको प्रोटेक्शन देना है। बरगुर हिल लिखा है, बारगूर हिल्स, बारगूर की जो पहाड़ियां हैं इनको कंजर्वेशन देना है। आने वाली पीढ़ियों के लिए प्राकृतिक जो रिसोर्सेज है, नेचुरल जो रिसोर्सेज है, उनको कंजर्वेट करना है, उनको सुरक्षित रखना है। ठीक है, तो थानथाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या Thanthai Periyar sanctuary, Periyar wildlife sanctuary Tamil Nadu में है, जो कि बारगुर हिल्स में जो नेचुरल रिसोर्सेज है उनके प्रोटेक्शन के लिए, उनको कंजर्वेशन करने के लिए जो है तमिलनाडु सरकार ने ये घोषणा की है। नेक्स्ट है Mesolithic era rocks painting have recently been discovered in which state? ठीक है, मैसोलिथिक मध्य पाषाण युग के शैलचित्र हाल ही में किस राज्य में खोजे गए? तो ये खोजे गए भाई कहाँ? तेलंगाना में है, मध्य प्रदेश में है, गुजरात में है या फिर उत्तर प्रदेश में है। ठीक है, तो कहाँ खोजे गए हैं याद रखना, इसका आंसर होगा क्या? तेलंगाना में। ठीक है, जैसे कि आप पिक्चर में देख पा रहे हैं, हाल ही में तेलंगाना के पदापल्ली जिले के सीता सीतामालुदी, है ना, गट्टू सिंगाराम के मध्य पाषाण शैल चित्रों का पता लगाया गया। मैसोलिथिक युग की या मध्य पाषाण युग के लगभग कितने साल पहले, 12,000 से 10,000 साल पहले में फैले पूरा पाषाण और नवपाषाण काल के बीच की ये एक प्रकार से क्या है भाई, पार्ट है या खाई है। क्लियर, याद रखना। तो आंसर क्या होगा इसका? आंसर होगा तेलंगाना में, ठीक है। कौन से पीरियड के है ये याद रखना, मैसोलिथिक एरा या मध्य पाषाण युग, लगभग 12,000 से 10,000 साल पहले। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, Martand Sun Temple recently seen in the news is located in which state और यूटी? मार्तंड सन टेम्पल कहां है? आपके पास चार ऑप्शन दे रखे हैं और ये किस डायनेस्टी ने बनाया है? इसका आंसर होगा कारकोट वंश, ठीक है, कारकोट वंश की द्वारा जो है इस टेम्पल को बनाया गया। कारकोट डायनेस्टी के जो राजा हुआ करते थे ललित दित्य, कौन थे? ललित दित्य, किंग ललित दित्य, ठीक है। और कौन सी सेंचुरी के हैं? एट्थ सेंचुरी के। कारकोट डायनेस्टी के किंग ललित दित्य के द्वारा जो है ये बनाया गया टेम्पल है। और ये टेम्पल कहाँ है? जम्मू कश्मीर में है, ठीक है। अपने लिए एक हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट है और लगभग सन टेम्पलों में ये सबसे पुराना टेम्पल माना जाता है, ठीक है। और यहाँ पर जो है ये जो मंदिर है ये कश्मीरी गुप्त और चीनी गांधार रोमन ग्रीक आपका आर्ट पर जो है ये बेस्ड है, ठीक है, ये भी माना जाता है। फोर्टीन सेंचुरी में सुल्तान जो यहाँ सिकंदर ने आक्रमण किया था, सुल्तान सिकंदर शाह मिरी ने जो है इसे क्या कर दिया था भाई, डिस्ट्रॉय कर दिया था, इसको जो है तोड़ा था या इस पर आक्रमण किया था, ठीक है। तो अभी फिलहाल ये इस जर्जर अवस्था में है, ठीक है। तो कहाँ ये? अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट आपने सुना होगा, अनंतनाग जिला, ठीक है, जम्मू कश्मीर। नेक्स्ट है, recently which player won the women single title at the Australia Open. ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि सिंगल टाइटल ऑस्ट्रेलिया ओपन किसके द्वारा या किस महिला खिलाड़ी के द्वारा जीता गया। तो वुमेन का नाम भी आ सकता है, ठीक है, और मैन का नाम भी आ सकता है। 2024 में मैन और वुमेन दोनों बताना है, ठीक है। तो जनिक सिंगर, मैन की अगर बात करेंगे तो जनिक सिनर, ठीक है, तो जनिक सिनर जो है, ठीक है, जनिक सीनर, डबल एन लगाना, जनिक सीनर, ठीक है। तो जनिक सीनर जो है 2024 की ऑस्ट्रेलियाई मैन टाइटल के विनर है, जो कहां से बिलोंग करते हैं? इटली से। कहां से? इटली से, जनिक सीनर, ठीक है। तो जनिक सीनर जो है इटली से बिलोंग करते हैं, जबकि जो 2023 और 2024 में जिसने ऑस्ट्रेलियाई वुमेन का खिताब जीता है, ऑस्ट्रेलियाई वुमेन का खिताब जीता है, वो है कौन भाई? बेलारूस की, बेलारूस की सबालेंका, ठीक है, बेलारूस की कौन? सबालेंका, AryanSabalenka. आंसर क्या होगा? बी। तो बेलारूस की AryanSabalenka है, 2023 का खिताब इन्होंने जीता, 2024 का खिताब भी इन्होंने ही जीता है, ठीक है। तो 2024, 23, 24 दोबारा से रिपीट कर दिया इन्होंने, 23 में भी इन्होंने जीता है, 2024 में भी इन्होंने जीता। कहां से है? बेलारूस से। कहां से है? बेलारूस से, याद रखेंगे। और जो मैन टाइटल ले गया ऑस्ट्रेलिया ओपन का, इटली के जनिक सिनर ले लिया, ठीक है, इटली के जनिक सिनर ने। इतनी बात क्लियर हुई तो याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the Volt typhoon recently mentioned in the news? हाल ही में समाचार पत्रों में उल्लेखित बोल्ट टाइफून क्या है? ठीक है, तो बोल्ट टाइफून जैसे कि आप एक फिगर में देख पा रहे हैं, यहां पर चित्र में देख पा रहे हैं, ठीक, फोटो में देख पा रहे हैं कि माइक्रोसॉफ्ट लिखा है। तो अभी हाल फिलहाल में अमेरिका सरकार ने चीन का एक समर्थित हैकिंग समूह है, ठीक है, हैकिंग ग्रुप है, बोल्ट टाइफून के नाम से जाना जाता है, उसको जो है अभी क्या कर दिया है, बंद कर दिया है, ठीक है। तो लिखा हुआ यहां पर USA government recently shut down China back hacking group, ठीक है ना, जिसका नाम है क्या, बोल्ट टाइफून, ठीक है। तो ये क्या कर रहा था कि जो कम से कम 2021 से शुरू हुआ था और जासूसी और महत्वपूर्ण बुनियादी ढांचे के लक्षित में विशेषता विशेषज्ञ विशेषज्ञता बोल्ट टाइफून में stealth living off the land तकनीकों तकनीकों तकनीक और पूर्व स्थापित उपयोग उपयोगिताओं का उपयोग किया है। कहने का मतलब है कि ये हैकिंग समूह था और यूएसए गवर्नमेंट ने इस पर अभी फिलहाल क्या कर दिया, बैन लगा दिया है। तो यहां पर आंसर होगा और साइबर हैकिंग क्या है, ये ग्रुप है, क्या, बोल्ट टाइफून। क्लियर है बात, इतने समझ में आई बात, क्लियर। चलिए, तो ये आज के कुछ क्वेश्चन थे इंपॉर्टेंट आपके लिए, ठीक है। इनको एक बार दोबारा से रिवाइज करना है, बार बार पढ़ते रहिएगा, करंट जितना पढ़ते रहोगे बार बार रिवाइज करना पड़ेगा, ठीक है, बार बार रिवाइज करना पड़ेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, जय हिंद।
Kindly subscribe DDA YouTube channel and don't forget to press bell icon.